हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं Wuthering Heights जो नौवल है Emily Bronte ने जो लिखी है मैं आपको अच्छे समझाने की कोशिश करूँगी तो इसमें काफी सारे characters हैं और story flashback में चलती है तो मैं आपको characters को साथ ही साथ introduce कराते जाऊंगी जैसे जैसे वो आते जाएंगे तो सबसे पहले हम शुरू करते है Mr. Lockwood से जो की Wuthering Heights में आई हुए हैं क्योंकि उन्हें Thrush Cross Grange जो है किराय पे लेना है यहाँ पे दो घर है Wuthering Heights जो की हमारी novel का title भी है जिसका मतलब होता है Strong Winds और दूसरा घर जो है Thrush Cross Grange तो इनको दूसरा अला घर किराय पे लेना है इसके लिए वो इस घर में आते हैं तो इस घर का जो मालिक है वो है Heathcliff तो वो उस घर की नौकरानी Nellie Dean उससे पूछते है कि इस घर का क्या है इसके मारे मुझे तुम background में बताओ कि ये सब लोग कौन है ये ऐसे क्यों behave कर रहा है तो Nellie Dean उनको story बताती है यहाँ से हमारी असली novel चालो होगी तो वो बताती है कि बहुत time पहले जो एक earnshaw करके आदमी थे और उनकी wife थी उनके दो बच्चे थे एक थी उनकी चोटी बेटी Catherine जो बहुत मस्ती करती थी और उनका बड़ा बेटा Hindley ये दोनों ये चारो लोग उस family में रहती थे तो एक दिन जो Mr. Earnshaw है वो कुछ business के सिलसिले में गए टीन दिन के लिए और जब वापस है तो वो अपने साथ एक और बच्चा लेकिया है जो कि था Heathcliff Heathcliff जो था ये बहुत ही डाक सा एक जिपसी बच्चा था जिसको देखे हर कोई पहले तो बहुत डरा हुआ था और किसी ने भी उसको एकदम accept नहीं किया उपनाम से क्योंकि हर कोई ऐसे था कि ये हमारी सोसाइटी को बिलॉंग नहीं करता है लेकिन कैथ्रीन जो थी वो बहुत कुछ थी कि उसको एक और बच्चा खेलने के लिए मिल गया तो अब धीर धीरे लोगों ने Heathcliff को accept किया लेकिन हिंडली इंडली सबसे जड़ा हुआ था था हीटलिफ पे उस को हिंडली को रिस बिलकुल पसंद नहीं था वो उसको बहुत परिशान करता था मारता पीता था उसकी चीज़ चेन लेता लेकिन हितली वे शांत सा बच्चा था, कुछ नहीं गोलता था, किसी को शिकायद भी नहीं करता था, मार पढ़ दीती तो चुपचा, मार खाके बैठा रहता था, अब धीरे-धीरे हुआ है कि हिंडली बढ़ा हुआ और हिंडली पढ़ाई करने के लिए बाहर चला गया, और क्यातरीन और हितलिफ जो है, फुल टाइम साथ में रहते थे, मस्ती करते थे, घूमते फिटे थे, फिदीरे मिस्टर अर्ण्चो के तबियत खराब होती गई, क्योंकि उमर के साथ साथ होता था था, तबियत खराब होती है, उसी वक्त हिंडली अपनी पढ़ाई खतम करके वापस आया और उसके साथ में वो अपनी बीवी भी लेका है, वो शादी करके वापस आया, तो अब वो चाता था कि उसको कोई परिशान नहीं करें, तो वो हितलिफ को हमेशा घर के बहार रखता था और बोलता था कि तुम बहार ही रहो ये वो, और इधर अर्ण्चो की ड कहा जब परियंगा रहे है को हमें, तो युषाल रहनाट रहता सुनदर नहीं राहा से अपनी वादर आट से जो कि इनका घर था तूसरे वाली हिल पर जले जाते हैं, जो कि है ठरश क्रास क्रीञ्च। वहाँ पे देखते हैं बहाँ बड़ा मैंशन है, बहाँ सुंदर, ल तूय उपएस में जघड रहे हैं एक टॉय के लिए ये दो बच्चें हैं एडगर और उसकी छोटी बहन हीसाब्ल तो ये दोनों निकलने लगता है, जिसकी वज़े से इन दोनों को रुखना पड़ता है, ही खलिफ और काथरीन को वही रुखना पड़ता है तो उस घर के जो नौकर वगर है वो भी सब भाग क्याते हैं और वो बोलते हैं कि अरे इस लड़की को तो हमने देखा है, हमारे पास वाले घर में रहती है और लेकिन, तो वो क्या करते हैं कि बोलते हैं कि चलो इस लड़की को हम पट्टी वेट्टी करते हैं इसकी देख भाल करते हैं इसको कुतिने काट ले, खून निकल रहा है, सब कुछ लेकिन ये लड़का क्योंकि ये जिपसी है, काला है तो वो बुलते कि ये बता नहीं कौन है, कैसा गंदा सा लड़का है इसको भगाओ यहां से तो वो Catherine को तो वहां रख लेता है लेकिन Heathcliff को वहां से भगा देता है तो Heathcliff जब वापस अपने घर चला जाता है वो पहले जो सी मस्ती करने वाली शैतान लड़की रहती है उससे वो एकदम लेडी लाइक, प्रॉपर, पॉइस्ट और बहुत एकदम अच्छी घर के जैसे बड़े लोगों होते है वैसे वो बहेव करती है लेकिन जैसे ही वो घर आते ही से Heathcliff को देखती है तो एकदम उसके गले लग जाती है और उसको किस करने लगती है कि वो बहुत मिस करती है उसको तो अब जब वो घर आती है तो कहीने का इन दोने में थोड़ा डिफरेंसे आने लगते है क्योंकि Heathcliff को लगता है कि ये एकदम इतनी बदल के आई है और फिर कैतरीन जो है वो नेली से बात कर रही होती है और उसको बताती है कि मैं Heathcliff को पसंद करती हूँ लेकिन मुझे लगता है कि मैं Heathcliff से कभी शादी नहीं कर पाऊंगी क्योंकि उसको मेरा स्टेटस और सोसाइटी बहुत अलग-अलग है वही अगर मैं एडगर से शादी कर लूँ तो हम लोग की ससाइटी भी सब बराबर के लोग है और उसके पास पैसा भी है वो एक अच्छा इंसान है वो मुझे प्यार करता है और वो बोलती है कि अगर मेरे पास पैसे आ जाएंगे क्या होता है कि Heathcliff वापस आता है वो वापस आता है तो उसको देखे Catherine बहुत कुछ हो जाती है कि अरे Heathcliff तुम वापस आ गया है ये वो लेकिन अब इन लोगों को जादा डाइम साथ में देखके Linton को अच्छा नहीं लगता है Edgar Linton जो की Catherine का पती है तो Linton को ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है इसी बीच जो Isabel है जो की Edgar की बहन है चोटी बहन उसको Heathcliff अच्छा लगने लगता है उसको लगता है कि वाव ये कोई बहुत मिस्टीरियस सा आदमी है जो बहुत रोमांटिक होगा है तो उसको ये अच्छा लगन लगता है Catherine उसको बहुत समझाती है कि जैसे तुम समझ रही हो वैसा वो बिल्कुल नहीं है वो एक अलगी टाइप का इंसान है वो तुमें खुश नहीं रख पाएगा वो शादी वादी के लाएक इंसान नहीं है लेकिन इसे बहुत समझ में नहीं आता उसको वो प्यार में अंधी हो चुकी होती है और इदर जो एडगर है उसको ज़्यादा गुसान लगता है उसको बढ़ने लगता है वो वैसे तो बहुत समझधार और शान्त इंसान है लेकिन उसको फिर भी इनकी ये दोस्ती इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है तो वो एक दिन गुस्ते में आके कैथरीन को बोलता है कि तुम चूज करो कि तुम मेरे साथ रहना है तुम हितलिफ के साथ रहना है तो ये सब सुनके कैथरीन को बहुत गुस्ता आता है उसका दिल टूर जाता है वो बोलती है कि तुमने मुझे ऐसे सब बोला अब तुम देखना तो वो खाना खाना बन कर देती है बहुत कुस्ते में आ जाती है और इदर जो इसकी बहन है एडगर की बहन इसाबल वो अपने घर में चिछटी छोड़ देती है कि मैं भाग्क के साथ भाग के शादी करी हूँ मुझे दूरने मता आना और वो हैटलिफ के साथ शादी करके वाधरिंग हाइड चली जाती है थ्रश क्रोस ग्रेंज से और यहां थ्रश क्रोस ग्रेंज में जो कैथरी ने इसके तबिद और खराब पर खराब होती जाती है और लिंटन को फिर रियलाइज होता है कि ये बहुत बिमार होगे तो उसका बहुत ध्यान रखता है, पूरे टाइम उसके साथ में रहता है बहुत प्याट से उसको रखता है, सब कुछ करता है ऐसी रहता है कि वो जिन्दा है तब ही उसमें पता चलता है कि जो कैथरीन है वो प्रेगनेंट है तो ये लोग उसका और ध्यान रखते हैं और सब कुछ करता है लेकिन बाइद ये होता है कि कैथरीन अब एक बेटी को जनम देती है जिसका नाम होता है क्याथी वो बेटी को जनम देती है और फिर उसी दिन उसकी डेथ हो जाती है इधर ये इस तरफ की सुई चल रहे है त्रश क्रास की रेंच की उस तरफ अगर हम देखेंगे वदरिंग हैस में क्या हो रहा था हिंडली था हिंडली और उसकी वाइफ जिते उनको एक बच्चा हुआ था लेकिन कुछ दिनों बाद उसकी बिमारी से उसकी जो वाइफ है उसकी डेथ हो गई थे तो इसलिए जो हिंडली है वो उसका बहुत देल टूट गया था कि मेरी बीवी मर की उसका किसी भी चीज में मन नहीं लगता था तो वो ऐसी दिन बार आलकोल पीके दारू पीके वो पड़ा रहता था उस नशे में रहता था और उसको किसी काम देना कुछ नहीं करना था तो घर भी नौकरों के पर उसे चल रहता था तो कुछ दिनों बाद, जब इसकी शादी होगे, रिसा बेल भी वहाँ पे आ गई, जब इसा बेल भी इदर आ गई, तो उसको समझ में आया, कि ये गर तो कुछ अजीब साई है, यहाँ पे कुछ भी नॉर्मल नहीं है, क्योंकि ही ट्रिफ्ट जो है, सुनने में लगता है कि इसाबेल भी बहुत परिशान रहती है कि मैं क्या करूँ, और एक दिन इसी सब चक्कर में, हीट क्लिफ और हिंडली की लड़ाय होती है, और हिंडली की मौत हो जाती है, तो हीट क्लिफ उसको भी दबा देता है, क्योंकि अब उसके पास पैसा है पावर है, तो कोई उसको इसाबेल उसके साथ बहुत दिन तक तो रहने की कोशिश करती है, लेकिन फिर जब बहुत अधाती हो जाती है, तो वो अपने बच्चे को लेके, इसाबेल और हीट क्लिफ का जो बच्चा रहता है, जिसका की नाम रहता है लिंटन, उसको लेके वो भाग जाती है, वो हुआ है कि जो कहानी में आगे-ागे सब के बच्चे होते गए है तो कैतरीन और एडगर की जो है एक बेटी है जो कि है क्या थी उधर पे खिंडली का जो बेटा है वो है है टेन और इधर जो हीटलिफ है और इसाबल उनका एक बेटा है लिंटन तो अब जो हमारी शोरी वो न अब ऐसे नौकर की तरह अख़ड बना के रखता है पढ़ने लिक नहीं दीता है और उसको बाद चड़ा दा है कि हाँ तुम तो ऐसी रहो गवार रहो यही तो अच्छा है तो अपने इसाब से जी रहे हो यह वो जान बूच के और इधर इनकी जो बेटी है क्या थी एडग तो मेरे साथ में रहेगा तो वो अपने बेटे के लिंटेन को जबरस्ती इढर वदर रिंगाइच में ले आता है तो इस घर में हीट क्लिफ उसका बेटा प्लस हिंडली का बेटा नोकर की तरह रहते है, अब क्या होता है कि क्या थी और जो लिंटेन है वो प्यार में लेकिन असल में उनको प्यार नहीं होता है, हिकलिफ जान बूच के लिंटन के चकर में उसको पढ़वाता है, क्योंकि हिकलिफ का अब मन है कि वदरिंग है इस दोस्त का है ही, उसको थ्रश क्रॉस क्रेंज भी अपने नाम पे करवाना है, क्योंकि क्या थी जो है, उसके पिता इस खेंद उसके नाम पे हो जाए, तो वो जबय्दस्ति हो जादि करवा देता है, अपने घर में उसको खितनाप करवाके, विखनेज तो जो होई कोई क्योंकि देता है। अब कुछ दिनों बाद क्या होता है कि क्या थी और हेटन की दोस्ती होने लगती है जो कि हीटलिफ को शुरू में तो अच्छे नहीं लगती है लेकिन फिरों से कहीने के एकदम रियलाइज होता है कि ये तो वैसे हुआ जैसे कि मैं था क्योंकि मैं भी ऐसी था खर्ड जिसको कुछ समझ नहीं थी जो इस सोसाइटी का नहीं था जिसको सोसाइटी ने एकसप्ट नहीं किया था उसकी जगह पे अब कौन है यहाँ पे हेटन जो वैसे ही है और कैथरीन जो थी बहुत सुन्दर प्यारी सी उस सोसाइटी के जो लड़की है वो उसकी जगह पे अब है उसकी बेटी क्या थी लेकिन उस वक्त हीटकलिफ को जस्टिस नहीं मिला उसकी जो प्रेमिक आती उसने किसी और से पैसे के लिए शादे कर ली लेकिन आप अगर यह दोने प्यार में पढ़ रहे हैं तो हीटकलिफ को लगा कि उसको इनके बीच में नहीं आना चाहिए क्योंकि उसका एम थो था कि उसे क्यातरीन के साथ रहना उसके सिर्फ क्यातरीन चाहिए तो वो क्या करता है क्यातरीन की कबर खोद देता है और फिर वो जो कि ये डिकलर करता है कि जब मैं मरूंगा तो मुझे भी उसके पास वाली कबर में ही दफनाया जाए और फिर उसके दिन ऐसी निकल तो और कुछ दिनों में उसकी भी डेथ हो जाती है अब इस घर में जो हैं Hairton और Catherine ये दोनों साथ में रहते हैं एक दूशे को पढ़ाने लिखाने कोशिश करते हैं खुश रहने की कोशिश करते हैं जो घर हो तो वैसी पुराना साई है ज्याद़ कुछ तो नहीं है तो वो बस अब एक दूसरे के साथ, जिंदगी में तो साथ नहीं रह पाए, तो मरने के बाद एक दूसरे के साथ है यह है Wuthering Heights की short में summary, अगर आपको इसकी detail analysis चाहिए, तो उसके लिए मैंने दो अलग-अलग part में लंबे-लंबे videos बनाया हैं, जिसमें मैंने chapter wise सब बताया है कि क्या-क्या हुआ, क्योंकि 10 minutes में मैं इतनी बड़ी 37 chapters की जो novel है, वो मैं पूरी तो complete नहीं कर सकती थी, इसमें बहुत कम details है, साथा कुछ मैं नहीं बता पाए, लेकिन अगर आप proper details में चाहत है, so if you like this video, please subscribe to my channel.